जय श्री कृष्ण। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। क्या आप जानते हैं कि राजा वेन के मृत शरीर से महाराज prithu का जन्म कैसे हुआ? तो आइए हम इस विषय में जानते हैं कि ये कैसे हुआ। जैसा कि हम अपने पहले अध्याय में बता चुके हैं कि राजा वेन की मृत्यु ऋषियों के शाप के कारण हो गई थी। राजा वेन की मृत्यु के पश्चात ऋषियों ने विचार किया कि राज्य को चलाने के लिए राजा के उत्तराधिकारी की जरूरत होगी, तो उन्होंने राजा वेन के मृत शरीर की दोनों भुजाओं का मंथन किया। फलस्वरूप उनकी भुजाओं से एक स्त्री तथा एक पुरुष का जोड़ा उत्पन्न हुआ। ऋषिगण वैदिक ज्ञान में अत्यंत पारंगत थे। जब उन्होंने वेन की भुजाओं से एक स्त्री तथा पुरुष को उत्पन्न हुए देखा तो वे अत्यंत प्रसन्न हुए, क्योंकि वे जान गए कि यह पुरुष तो संपूर्ण ब्रह्मांड का पालन करने वाले भगवान श्री विष्णु का शक्ति का अंश है और यह स्त्री भगवान विष्णु से कभी ना अलग होने वाली एक संपत्ति की देवी लक्ष्मी का अंश है। जो पुरुष है वह अपने यश को विश्व भर में फैला सकेगा और उसका नाम prithu होगा, और जो स्त्री है उसका नाम archi होगा और भविष्य में वह राजा prithu को अपना पति स्वीकार करेगी। राजा prithu के रूप में श्री भगवान अपनी शक्ति के एक अंश से संसार के लोगों की रक्षा करने के लिए प्रकट हुए हैं। फिर ऋषियों ने राजा prithu का राज्याभिषेक किया और उन्हें राजा बना दिया। राजा वेन के समय में सत्याचार समाप्त हो गया था और पृथ्वी ऊसर बंजर हो गई थी। महाराज prithu ने धरणी को यज्ञ यज्ञादि करके उर्वरा बना दिया और कृषि का विकास हुआ। prithu जी के कारण ही इस धरती का नाम पृथ्वी पड़ा। राजा prithu ने धर्मानुसार प्रजा का पालन किया और पृथ्वी में समाहित कई प्रकार के रसों को युक्तिपूर्वक दोहन किया। उन्होंने अपनी प्रजा को बार-बार धार्मिक शिक्षा दी। महाराज prithu नित्य महाअभिषेक करते थे, अतः उनके शासनकाल में प्रजा सुखी हुई। उन्होंने सौ अश्वमेध यज्ञों का भी अनुष्ठान किया। वह पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री विष्णु के शक्त्यावेश अवतार थे और उनकी अहेतु की कृपा से इस पृथ्वी पर अवतरित हुए थे। उन्होंने कई वर्षों तक पृथ्वी पर राज्य किया और उनके शासनकाल में प्रजा बहुत सुखी थी। इसी तरह आप जान गए होंगे कि महाराज prithu का जन्म कैसे हुआ। आशा करते हैं कि महाराज prithu की ये कथा आपको पसंद आई होगी। कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री।